साथियों, आज परियटन दुनिया के अनेख देशों में एक आकर्शक उद्योग के रुपे रोजगार का बहुत बड़ा माध्यम बड़ा हुआ है आज पूरी दुनिया में अनेख देश हैं जिनकी पूरी अर्थिववस्ता सिर्फ और सिर्फ परियटकों के भरों से चल रही है भारत के कोने कोने में परियटन की शक्ति अपार है बहुत सामर्थ पड़ा हुआ है हमें इसे और बढ़ाने की जरूरत है आज दुनिया नए स्थानों को, नए कल्चर को, नई चीजों को देखना चाहती है समझना चाहती है, जुड़ना चाहती है लोग कुछ दसक पहले की विरासत देखकर आँखे चोड़ी करती लेते हैं उनको कभी कभी लगता अच्छा है लेकिन जब भारत में आते हैं और यहां हर कौने में, हर पत्थर पे, हजारों साल पुरानी यादे, वहां पर समाईद हुई देखते हैं हजारों साल पुरानी ये महान परंपरा दुनिया जब देखती हैं तो चकाचोंद्व उनके मन को प्रभावित कर देती हैं इसलिए आज ये समय की मांग है कि भारत अपनी विरासत को जाना से जादा और तेजी के साथ समुरक्षित करें वहां आदुनिक सुविदाएं बढ़ाएं और हम ये पूरे देश में देख रहे हैं कि बीते बर्षों में जिन भी तिर्टस्तनों को आदुनिक सुविदाओं से जोड़ा गया वहां यात्रियों की संख्या परियटों की संख्या अनेक गुना बढ़ गई है इसका सीधा लाब वहां रहने वाले आसपास के गाउं के लोग आसपास के जीले के लोग उनको इनका बहुत बढ़ा लाब होता है मैं बाबा धाम के आप लोगों को बाबा विश्वनात की नगरी काशी का एक उदान देना चाहता हूँ जबसे काशी में विकास ने गती पकड़ी है काशी विश्वनात परिशत का सुंदरी करण हुआ है बनारस आने वाले स्त्रद्दालों की संक्या में कई गुना बढ़ोत्री हुई तीन साल पहले की तुलना में इस साल वारा नसी में अभी तक तीन गुना अधिक यात्री आये हैं इस वृद्धी के चलते होटल वाले हो धाबे वाले हो नाव वाले हो ओटो रिक्षा वाले हो फूल पौधे बेचने वाले हो पूजा का सामान बेचने वाले हो इतना ही नहीं चाई बेचने वालों को भी बहुत फाइदा हो रहा है उनका कारोबार बहुत बड़ा है वहाँ जो हस्त सिल्प का काम होता है कारी गयर बुनकर जो सामान बनाते हैं उसकी विक्री भी बहुत ज्यादा बड़ी है साथियों ऐसा ही प्रभाव हम केदारना दाम में भी देख रहे हैं जब वहाँ पुनर निर्मान नहीं हुआ था जब वहाँ सुभिदाय नहीं बड़ी थी तो कपाट खुलने की शुरूवाती दो महिने में एवरेज दो धाई लाठ यात्री आते थी इस साल कपाट खुलने के शुरूवाती दो माईनों में करीब करीब नव लाग स्रत धालों बाबा केदार के दर्शन कर चुके ऐसा ही एक उदारन आपको पता होगा गुजरात में मा नरदा के तड़ पर सरदार वल्लब भाई पटेल की विश्व की सबसे उची प्रतीमा बनी है Statue of Unity उस जगा पर जाने किया उसके निर्मान के कारण और वो पूरा छेत्रा मेरे आदिवासी भाई बेहनों का छेत्र है वहाँ अमारे आदिवासी भाई बेहन की रोजी रोटी कमाते है Statue of Unity बनने के बाद लाखों की तादाज में हाँ लोग आते हैं और ये टुरिस्ट वहाँ पर होटल वहाँ के डाबों में हैंडिकाप के सामान करीदना सेकड़ों करोड रुपे भी खर्च करते हैं इसका सीधा लाख वहां रहने वाले लोगों को हो रहा है मेरे आदिवासी भाई बेहनों को हो रहा है यानि जब परियतन बढ़ता है तो इसका फाइदा करीब को होता है आदिवासी को होता है दलीत वंचित पिछडे को होता है चार खणने भी बढ़ती हुई connectivity आस्ता के स्थलों का सुन्दरी करन परियतन को बढ़ाएगा यहाँ पर रोजी रोटी को अवसर देगा नव जवानों के लिए नए मौके मिलेंगे स्थानी यह लोगों की आय बढ़ेगी यह हमारी सरकार के लिए बहुत गर्व की बात है कि 15 नवंबर हर कोई गर्व करता है पुरे देश में 15 नवंबर पगवान बिर्शाम मुंडा के जन्म दिवस को हमने जन जातिय गवरव दिवस गोशित किया है और अब पूरा हिंदुस्तान हर वर्ष इस बात को मनाएगा धर्टियावा बिर्शाम मुंडा के बहतरीन और अधुनिक संग्राले के निर्मान का सौपाग्य भी हमें ही मिला है मुझे विस्वास है जो परियोजनाए आज हमने शुरू की है वो जारखन के विकास को नई गती देने जा रही है